समस्कार दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं suspension और जिसमें हम लोग देखेंगे suspension की stability problem and method to solve them तो इससे पहले हम लोग suspension का classification, advantage, disadvantage, ideal property discuss कर चुके हैं आज हम लोग देखने वाले हैं suspension की stability problem और method to solve them तो यह मैंने table बना रखी है, इसे table form में divide कर रखा है, इससे आपको समझना बहुत ही easy हो जाएगा सबसे पहले यह problems लिखी है, फिर उनका reason लिखा है और फिर solution लिखा है, ठीक है तो one by one करके हम इन्हें discuss करेंगे, चलिए देखते हैं अब जो हमारी first problem आती है, वो देखिए, change in flavor of undue to long time, यह थोड़ी साइद मेरे साब से erase हो गया है, यहाँ पर यह flavor है, F L, ठीक है तो यह है change in flavor long time, जब भी suspension को जादर समय तक रखा जाता है, तो इसका flavor change हो जाता है तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए, flavoring agent are added to suspension to mask unpleasant flavor, suspension का जो भी खराब taste होता है, उससे maintain रखने के लिए flavoring agent डाले जाते हैं और यह flavoring agent जो होती है, यह volatile nature के होती है, volatile nature मतलब जैसे कि अगर यह आपकी skin है, इस पे अगर कोई suspension हम डालेंगे, तो क्या होगा, जो volatile होने का मतलब वो evaporate होंगे, evaporate मतलब उपर उड़ने लग जाएंगे, और कुछ समय बाद जो भी liquid part होगा, वो जब evaporate हो जाएगा, तो तो इसका पूरा जो result क्या निकलता है, कि जब भी flavoring agent evaporate हो जाते हैं, तो इनका flavor change हो जाता है, तो हमें करना क्या है, इस problem को solve करने के लिए कि simple है, कि sufficient amount में flavoring agent डालना है, और यह flavoring agent strong होना से ही है, मतलब कि जल्दी जाएना, ठीक है, इसका जो भी effect है, वो जल्दी जाएना, हमें बस यही करना है, अगला देखते हैं second, formation of cake, यह तो आप जानते ही हैं, कि जैसे मैं side में आपको बताता हूँ, यह है आपका suspension, और इसमें solid particle present है, liquid particle present है, तो अगर इसे हम suspension को बनाएंगे, कुछ ज़्यादा दिन तक अगर इसे रखेंगे, तो होगा क्या solid particle नीचे आ ज होता है, कि जो भी solid particle है, उनके size को maintain रखना है, कैसे देखे यह लिखा है, particle size को कम करा जा सकता है, या बढ़ाया जा सकता है, उस situation के according, जो third point निकल के आता है, वो है change in color, अब कई बार क्या होता है, कि suspension का जब भी color हम लोग बनाते हैं, बनाते समय जो भी color रखते हैं, अगर उसे ज्यादा दिन तक रख दिया जाए, और या फिर अगर वो photo sensitive color है, तो वो sunlight से reaction करने के बाद अपना color change कर देगा, तो इस problem से चुटकाना पाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कि dark condition में रखते हैं, अपने suspension को, तो अगर आप dark condition में रखेंगे, तो sunlight की presence में आएगा ही न solid particle होते हैं, कैप locking में परिशानी देते हैं, कैसे देखेते हैं diagram बना के, suppose करिए, यह हमारा suspension ठीक, थोड़ा आडा तिर्चा है, दुबारा बनाते हैं, suppose करिए, यह हमारे suspension की bottle ठीक है, और यह है, यहाँ पर cap लगना है, और यह cap ऐसे करके कुछ लगेगा इस पर, ज्यादा बड़ा बना दिया है, चोटा बनाते हैं, अब यह cap इस पर लगना है, तो क्या होगा कि अगर solid particle जो अंदर ऐसे करके present है, यह यहाँ यहाँ पर ऐसे करके आ गाए, तो हो सकता है, कि जो यह cap यहाँ पर लगना है, इसे ना लगने दे, इसे solid particle के आने से यहाँ पर जाएगी समस्या, तो यह cap नहीं लगपाएगी, ओके, तो इस problem को दूर करने के लिए क्या करा जाता है, कि suitable vehicle का यूज किया जाता है, वेहिकल कौन होते हैं, हमारे dispersion medium जो होते हैं, जो liquid part है, वो suitable vehicle कहलाते हैं, तो वो suitable होने से यह जैसे कि glycerine या glucose का हम यूज करके, जो cap locking की problem है, इस लब आप जानते हैं, गाड़ापन, जो भी ज्यादा dense liquid होता है, उसे ही बोला जाता है viscosity, क्या होता है, कि जब कभी-कभी ज्यादा दिनों तक रखा जाता है suspension को, तो उसकी viscosity change हो जाती है, या तो बढ़ जाएगी, या वो कम हो जाएगी, तो होगा क्या, इसे solve कैसे किया जा है, ठीक है, तो ये आपको अगर exam में ये question आए, तो आप table के जरीए भी लिख सकते हैं, जैसे मैंने लिखा है, या आप अपने हिसाब से theory form में बनाके इसे लिख दीजिएगा, ठीक है, तो मैंने तो आपके लिए बहुती best way चूस किया है, table के जरीए आपको आसानी से समझ जाएगा, तो अगर आपको इसके notes चाहिए हो, तो description में मैं लिंक दे दूँगा, जहां से आपको ये notes मिल जाएंगे, और अगर आप चैनल पे नए हैं, तो चैनल को subscribe कर लीजिए, इस वीडियो को like जरूर कर दीजिए, और अपने दोस्तों तक जरूर बचाईए, ताकि उ पर एक अच्छी सी वीडियो में सब तक के लिए धन्यवाद,